स्वागत है दोस्तों आप सभी का संकल्प के YouTube channel Edu Sankalp पे। मैं कुणाल बांसल एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों नंबर, number system टॉपिक में आज हमारा फिफ्थ लेक्चर होगा और आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे factorial वैल्यू के बारे में, divisibility of a factorial value and number of trailing zeros. तो तीन चीजें आज हम सीखेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जो इसके बेस पे जो हमें ज्यादातर क्वेश्चन पूछा जाता है वो number of trailing zeroes का क्वेश्चन पूछा जाता है exams के अंदर कि किसी नंबर को सॉल्व करने पे, मल्टीप्लाई करने पे, factorial वैल्यू को सॉल्व करने पे उसके एंड में zeroes कितनी आएंगी। तो वो सारा कॉन्सेप्ट हमें समझना पड़ेगा। तो स्टार्टिंग करेंगे उसके लिए आज। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का लेक्चर, जिसमें सबसे पहले हमें सीखना होगा divisibility of a factorial number by the largest power of any number. Factorial value की divisibility हमें सीखनी है। उससे पहले हमें यह पता होना चाहिए कि what is factorial value, factorial होता क्या है। तो डेफिनेशन क्या बोलती है दोस्तों इसकी, the product of n consecutive natural numbers, ठीक है जी, n consecutive natural numbers का ये प्रोडक्ट होता है जी, starting from 1 up to n, 1 से लेके n तक जितने कॉन्जिक्यूटिव नेचुरल नंबर्स हैं उन सभी का प्रोडक्ट होता है, उसे हम बोलते हैं factorial वैल्यू। फॉर एग्जाम्पल से हम समझते हैं, मान लीजिए 4 factorial हमें फाइंड आउट करना है, ये फैक्टो, factorial का साइन है जी, एक्सक्लेमेशन मार्क, ठीक है जी। हमें 4 factorial की वैल्यू पता करनी है, तो 4 factorial का मतलब है 4 into three into two into one, मतलब 1 से लेके 4 तक सारे नंबर्स आपस में मल्टीप्लाई होंगे। ये कितना बनेगा दोस्तों, 24 बनेगा, ठीक है। उसी तरह मान लीजिए 5 factorial हमें निकालना है, 5 factorial का मतलब 5 into four into three into two into one, ये कितना बनेगा, 120 बनेगा। उसके बाद मान लीजिए हमें 6 factorial निकालना है, तो 6 factorial कितना बनेगा, 6 into five into four into three into two into one, ये बनेगा दोस्तों 720। तो इस तरीके से हम कोई भी factorial वैल्यू निकाल सकते हैं। अब कॉन्सेप्ट क्या है, divisibility of a factorial value. अब आपको factorial वैल्यू तो समझ में आ चुका होगा। अब क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि इस factorial वैल्यू को हम किसी भी नंबर से कितनी बार डिवाइड कर सकते हैं, मतलब कितनी हाईएस्ट पावर होगी उस नंबर की जिससे factorial वैल्यू को डिवाइड किया जा सकता है जी। आइए वो समझते हैं जी। अब मान लीजिए हमें क्वेश्चन पूछा गया, what is the largest power of 3 that can divide 30 factorial, मतलब कि 30 factorial की जो वैल्यू होगी। अब 30 factorial की वैल्यू तो हम निकाल नहीं सकते जी, इसकी मान लीजिए कोई भी वैल्यू आएगी जो भी एक्स वाई जी, ठीक है जी।
उस वैल्यू को हम थ्री से कितने बार डिवाइड कर सकते हैं ये हमें पूछा गया है, ठीक है। तो इसको समझने के लिए हम एक आसान वैल्यू लेके चलते हैं जी सबसे पहले, ठीक है। एक क्वेश्चन लेके चलते हैं, what is the largest power of, what is the largest power of three that can divide, that can divide 120। मान लीजिए कि हमने सिंपल वैल्यू उठाई, अब मैं factorial वैल्यू नहीं उठा रहा, हमने एक सिंपल वैल्यू उठाई कि 120 को हम 3 से कितनी बार डिवाइड कर सकते हैं। अब उसके लिए हमें 120 के फैक्टर्स बनाने होंगे जी। फैक्टर्स बना के देखते हैं जी, ये 2 पे कट रहा है, 2 पे गया तो 60 बना, फिर 2 पे जा रहा है 30 बना, फिर 2 पे जा रहा है 15 बना, अब 3 पे जाएगा जी ये 5, अब 5 पे जाएगा। मतलब 120 के जब हमने फैक्टर्स बनाए दोस्तों वो कितने बन गए, 2 की पावर 3 इंटू 3 की पावर 1 इंटू 5 की पावर 1। अब हमें पूछा गया था largest power of 3 that can divide 120। अब देखो 3 की कितनी पावर हमारे पास आ रही है जी, 1। तो इसका आंसर क्या हुआ दोस्तों, 1 हुआ। मतलब 120 को हम 3 से सिर्फ एक बार ही डिवाइड करके देख कर सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं। अगर आप सिंपली 120 को 3 से डिवाइड भी करोगे आपको मिल जाएगा, 3 से डिवाइड किया 40, ठीक है जी, 120 खत्म, इसके बाद तो 3 आएगा ही नहीं, ठीक है जी, तो एक ही बार डिवाइड किया जा सकता है। तो ये बेसिकली अब चीज हमें factorial की फॉर्म में पूछी जाती है, 120 की जगह पे अगर कोई factorial वैल्यू आ जाए। अब देखिए दोस्तों, हम इसमें factorial वैल्यू को ले इंक्लूड करते हैं। अब जो 120 है, 120 is basically 5 factorial, 120 is basically 5 factorial, ठीक है जी। हमने वैल्यू लिखी थी 5 factorial की, 5 factorial की वैल्यू कितनी होती है, 120। तो अब क्वेश्चन देखा जाए, क्वेश्चन तो दोस्तों यही रहा कि हमें अगर 5 factorial में पूछा जाए कि 5 factorial को हम 3 से कितनी बार डिवाइड कर सकते हैं, तो हम बोलेंगे जी एक ही बार डिवाइड किया जा सकता है, ठीक है जी, वो कितना होता है 120। अब केस ये है कि 5 factorial की वैल्यू हमें पता थी, इसलिए हम बता सक, इजीली हमने बता दिया, ठीक है। अब इसकी जगह जगह पे अब आ रहा है बड़ा नंबर, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है 30 factorial, ठीक है जी, 30 factorial के केस में हमें बताना है, तो उसके लिए मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूं दोस्तों। उसकी ट्रिक क्या बनेगी, अगर हमें 30 factorial में पता करना है 3 की पावर, तो करना क्या है, 30 factorial को जो 30 है उसको फैक्टराइज करना शुरू कर दो, किससे, 3 से।
जिस नंबर की पावर हमें चेक करनी है उसी से उसको डिवाइड करना शुरू कर दो। तो थर्टी से थ्री से कटाएंगे, पहले दस आएगा। अब दोबारा फिर हमने उसको थ्री पे ही डिवाइड करना है, किसी और नंबर से डिवाइड नहीं करना। इस बार क्वेश्चन थ्री, टेन को थ्री से डिवाइड करने पे क्वेश्चन कितना आएगा, थ्री आएगा, ठीक है। रिमाइंडर भूलते जाओ, सिर्फ क्वेश्चन उठाते जाओ जी, ठीक है जी। उसके बाद दोबारा इसको फिर थ्री से कैंसिल डिवाइड कर सकते हैं जी, तो कितना क्वेश्चन आएगा, वन। तो ये इससे ज्यादा डिवीजन पॉसिबल नहीं है, तो यहीं से हमारा आंसर आ जाएगा। इन तीनों वैल्यूज को, ऊपर वाली वैल्यू को छोड़ के इन तीनों वैल्यूज को प्लस कर दीजिए, ten plus three plus one fourteen, मतलब थर्टी factorial को हम थ्री से कितनी बार डिवाइड कर सकते हैं, मैक्सिमम चौदह बार डिवाइड कर सकते हैं। सिंपल, बहुत आसान ट्रिक है, जिस नंबर की भी पावर हमें चेक करनी है तो उसी से उसको फैक्टराइज करना शुरू कर दीजिए जहां तक डिवीजन पॉसिबल हो सकती है। आइए और क्वेश्चन ट्राई करके देखते हैं। Find the largest power of five that can divide one twenty four factorial. अब 124 factorial को हम फाइव से मैक्सिमम कितने बार डिवाइड कर सकते हैं, हाईएस्ट पावर हमें फाइव की चेक करनी है जी, ठीक है जी। तो अब क्या करेंगे, फैक्टर्स बनाएंगे 124 के और किस पे डिवाइड करना शुरू करेंगे इसको, फाइव से। तो फाइव पे जाए, पहले इसको करेंगे 24 पे जाएगा जी, 24 इंटू फाइव वन ट्वेंटी, ठीक है। याद रखना है रिमाइंडर हमें कंसीडर नहीं करना, सिर्फ क्वेश्चन को कंसीडर करना है जी। अब 24 को फिर 5 से हम डिवाइड करेंगे, कितना क्वेश्चन बनेगा जी, चार बनेगा जी। तो इससे ज्यादा ये डिवाइड नहीं हो सकता, तो इन दो वैल्यूज को हम प्लस कर देंगे, ऊपर वाली वैल्यू को छोड़ के जो भी नीचे वैल्यूज होंगी उनको प्लस किया जाएगा। तो कितना बनेगा दोस्तों इसके अंदर ये 28। तो मतलब कि 124 factorial की जो भी वैल्यू होगी उसको अगर हम 5 से डिवाइड करते हैं तो मैक्सिमम कितने बार उसको हम डिवाइड कर पाएंगे, 28 टाइम्स। आइए अगला ट्राई करते हैं। Find the largest power of two that can divide 57 factorial. अब 57 factorial में हमें टू की पावर चेक करनी है, तो 57 को हम फैक्टराइज करना शुरू करेंगे। कौन से टेबल पे करेंगे दोस्तों, टू, क्योंकि टू की पावर चेक करनी है। तो टू से कटाएंगे, पहले कितना आ जाएगा, 28 पे जाएगा जी, ठीक है। क्वेश्चन उठाना जी, याद रखना। फिर टू से डिवाइड करेंगे 14 क्वेश्चन आएगा, फिर टू से घटाएंगे तो क्वेश्चन कितना आएगा, सेवन आएगा। फिर इसको टू पे घटाएंगे तो क्वेश्चन कितना आएगा, थ्री आएगा, ठीक है जी, टू थ्री सिक्स। फिर टू पे घटाएंगे तो क्वेश्चन कितना आएगा, वन। इससे ज्यादा डिवीजन पॉसिबल नहीं है, तो इन सबको हम करेंगे प्लस। तो प्लस करने पे कितना मिल रहा है, 28 plus fourteen plus seven plus three plus one. तो ये कितना बन जाएगा, 42 प्लस टेन, 52 प्लस वन, 53। तो 57 factorial के अंदर अगर हम टू को टू से डिवाइड करते हैं 57 factorial को, तो मैक्सिमम कितने बार डिवाइड किया जा सकता है जी, 53 टाइम्स। आइए नेक्स्ट देखते हैं जी।
Find the largest power of 15 that will divide 121 factorial. 15 की लार्जेस्ट पावर 121 factorial के अंदर। अब दोस्तों थोड़ा सा ये क्वेश्चन चेंज हो गया। क्या डिफरेंस है जी बाकी क्वेश्चन से? अब हमें 15 की पावर चेक करनी है। 15 एक कॉम्पोजिट नंबर है जी, तो कॉम्पोजिट नंबर की पावर हम डायरेक्टली कभी चेक नहीं कर पाएंगे, ठीक है जी। तो इस केस में हमें क्या करना है, इसके फैक्टर्स बनाने हैं जी। 15 के फैक्टर्स बनाने पड़ेंगे, 15 के प्राइम फैक्टर्स। तो 15 के प्राइम फैक्टर्स क्या हैं जी, 3 इंटू फाइव, ठीक है। तो ये प्राइम फैक्टर्स हो गए। इसका मतलब अब मैं 3 और 5 की पावर चेक करूंगा जी अलग अलग 121 factorial के अंदर, ठीक है। तो 121 factorial के अंदर हमें 3 की पावर भी चेक करनी है और 5 की। पहले इसको 3 से घटाना शुरू किया जी, कितना क्वोशेंट बनेगा, 40 बनेगा जी। उसके बाद फिर इसको 3 से डिवाइड किया तो क्वोशेंट कितना आएगा, 13 आएगा जी। फिर 13 को 3 से डिवाइड करेंगे तो क्वोशेंट कितना आएगा, 4 आएगा जी। दोबारा फिर इसको 3 से डिवाइड करेंगे तो क्वोशेंट कितना आएगा, 1। तो ये हमारे पास 3 की पावर्स आ जाएंगी। कितनी बनी जी ये, 40, 53 प्लस 5, 58। मतलब के 3 की मैक्सिमम कितनी पावर्स आएंगी दोस्तों, 58 पावर्स 121 factorial के अंदर। अब दूसरा केस क्या है जी, हमें 5 की पावर्स को भी चेक करना है जी 121 factorial के अंदर। तो 5 से इसको डिवाइड करना शुरू करते हैं जी। 5 टू ज़ा टेन, टू वन फाइव फोर, क्वोशेंट आएगा 24। अब 24 को 5 से डिवाइड करेंगे, 24 को 5 से डिवाइड किया तो क्वोशेंट कितना आएगा, 4। इससे ज्यादा डिवाइड नहीं किया जा सकता, तो इसकी पावर्स कितनी आएंगी दोस्तों, 28। मतलब 121 factorial को अगर हम 3 से डिवाइड करें तो मैक्सिमम कितनी बार उसको डिवाइड किया जा सकता है, 58 टाइम्स। और अगर 121 factorial को हम 5 से डिवाइड करेंगे तो मैक्सिमम कितने टाइम्स डिवाइड किया जा सकता है दोस्तों, 28 टाइम्स। अब इनमें से आंसर क्या होगा, इनमें से जो भी मिनिमम होगा, इन दोनों में से जो भी मिनिमम वैल्यू होगी वो हमारा आंसर होगा। इन दोनों में से मिनिमम वैल्यू क्या आ रही है हमारी दोस्तों, 28, तो आंसर विल बी 28। तो मतलब 15 की 28 पावर्स होंगी 121 factorial के अंदर। होपफुली अब आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा, divisibility of a factorial number. आइए दोस्तों इसी के बेस पे जो अपना अगला कॉन्सेप्ट है number of trailing zeroes, इसको समझते हैं जी, ठीक है जी। तो सबसे पहले तो number of trailing zeroes का मतलब क्या है, जब भी हम नंबर्स को मल्टीप्लाई करके रिजल्ट निकालते हैं तो हमें उस नंबर के एंड में जो जितनी zeroes आएंगी उसको बोला जाता है number of trailing zeroes. जैसे हम बोलते हैं जी five into two, five into two करने पे 10 बनता है और इसके एंड में एक जीरो है, मतलब number of trailing zeroes इसमें कितनी है, 1 है, ठीक है। तो हमें यही पूछा जाता है कि कोई factorial वैल्यू गिवन है, जब मल्टीप्लीकेशन में है, पावर्स हैं, तो उसको मल्टीप्लाई करने पे उसके एंड में zeroes कितनी आएंगी। तो उसके लिए ये कॉन्सेप्ट क्या है दोस्तों, अब जीरो का केस अगर हम समझें जीरो कब बनती है? जब भी हम फाइव और टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो उस ट्रेलिंग जीरो एक बन जाएगी, मतलब कि उस नंबर के एंड में एक जीरो बन जाएगी। जैसे कि हमने यहां पे भी देखा फाइव इंटू टू किया तो टेन बना, मतलब कि एक जीरो, ठीक है जी। अगर मान लीजिए मैं ट्वेंटी फाइव इंटू फोर करूं तो हंड्रेड बनता है। अब यहां पे दो zeroes बन गई। दो zeroes बनने का कारण क्या है कि ट्वेंटी फाइव का मतलब क्या है, फाइव का स्क्वायर, और टू फोर का मतलब क्या है, टू का स्क्वायर। मतलब फाइव भी दो बार मल्टीप्लाई हो रहा है और टू भी दो बार मल्टीप्लाई हो रहा है। कितनी कितनी पावर है दोनों की, टू, इसलिए दो zeroes बन गई। अगर हम मान के चले वन ट्वेंटी फाइव इंटू एट, ठीक है जी, तो ये होता है जी वन थाउजेंड। अब ये तीन zeroes बन गई जी इसके एंड में। इसके एंड में तीन zeroes क्यों बनी, क्योंकि वन ट्वेंटी फाइव का मतलब क्या है, फाइव की पावर थ्री, और एट का मतलब क्या है, टू की पावर टू, ठीक है जी, सॉरी टू की पावर थ्री, ठीक है। अब दोनों के केस में पावर कितनी है दोस्तों, थ्री, इसलिए तीन zeroes बन गई। तो हमें यह सीखने को मिल रहा है कि number of trailing zeros find out करने के लिए हमें फाइव और टू की पावर्स को चेक करना है। जितनी पावर्स बन रही हैं जी उतनी zeroes बनेंगी। अब एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे हमारे पास है one twenty five into four, one twenty five into four बनेगा फाइव हंड्रेड। अब इस केस में दो ही zeroes बनी। अब देखो क्यों, वन ट्वेंटी फाइव मतलब फाइव की पावर थ्री और फोर का मतलब टू की पावर टू, ठीक है। अब फाइव कितने टाइम्स आया, तीन बार, और टू कितनी बार आ रहा है जी, दो बार। तो दोनों में से जो मिनिमम वैल्यू है उतनी zeroes बन रही हैं जी। दोनों में पावर मिनिमम कितनी थी, दो, तो दो zeroes बनेंगी। तो मिनिमम पावर देखनी होती है फाइव और टू में से किसकी है, जिसकी मिनिमम पावर होगी उतनी zeroes बन जाएंगी। तो ये हमारा कॉन्सेप्ट बनता है। अब यही चीज हमें factorial में पूछी जाएगी। तो factorial में अगर number of trailing zeroes हमें निकालनी है दोस्तों, उसके लिए हमें फाइव और टू की पावर्स को चेक करना पड़ेगा कि कितनी बार हम फाइव से डिवाइड कर सकते हैं और कितनी बार हम टू से डिवाइड कर सकते हैं। उसके लिए हमने कॉन्सेप्ट सीखा है divisibility of a factorial number, तो वही कॉन्सेप्ट अब इंप्लीमेंट करेंगे। आइए क्वेश्चन देखते हैं। Find the number of zeros at the end of ten factorial. Ten factorial को सॉल्व करने पे जो आएगा उसके एंड में कितनी zeroes बनेंगी। तो इसके लिए अब हमें क्या चाहिए, फाइव और टू की पावर्स को चेक करना पड़ेगा। तो लो जी, टेन के केस में हम टू, पहले टू की पावर्स को चेक करते हैं जी। फाइव बनेगा क्वेश्चन, टू को फिर फाइव से डिवाइड किया, फाइव को फिर टू से डिवाइड किया, क्वेश्चन कितना आएगा, टू आएगा। टू को फिर टू से डिवाइड किया तो क्वेश्चन कितना आएगा, वन। इससे ज्यादा नहीं कर पाएंगे डिवाइड, तो कितनी पावर्स आई टू की, एट पावर्स। अब टेन factorial में हम फाइव की पावर्स को भी चेक करना पड़ेगा जी। फाइव से डिवाइड किया इसको, क्वेश्चन कितना बनेगा, टू। इससे ज्यादा डिवाइड हो ही नहीं सकता, तो फाइव की कितनी पावर्स आएंगी दोस्तों, टू।
तो टू के, टू की पावर्स कितनी आ रही हैं? एट, और फाइव की पावर्स कितनी आ रही हैं? दो। तो दोनों में से मिनिमम कौन है दोस्तों? टू। तो नंबर ऑफ trailing zeroes कितनी हो जाएंगी? टू। हमेशा याद रखना है जो मिनिमम होगा वही हमारा आंसर होगा। तो नंबर ऑफ trailing zeroes कितना बनेगा दोस्तों इस केस में? टू बनेगा जी। आइए अगला क्वेश्चन ट्राई करके देखते हैं। Find the number of zeros at the end of 47 factorial. 47 factorial के एंड में कितनी zeros होंगी? इसके लिए भी अब हमें 47 factorial के अंदर क्या करना है, 5 और 2 की पावर्स को चेक करना है। तो पहले 2 की पावर से चेक करते हैं। 47 को 2 से डिवाइड किया तो क्वेश्चन कितना बनेगा? 23। 23 को 2 से फिर डिवाइड करेंगे तो क्वेश्चन कितना बनेगा? 11। 11 को 2 से डिवाइड करेंगे तो क्वेश्चन कितना बनेगा? 5। 5 को फिर 2 से डिवाइड करेंगे तो क्वेश्चन कितना बनेगा? 2। और 2 को 2 से डिवाइड करेंगे तो क्वेश्चन कितना बनेगा? 1। तो टोटल अगर हम पावर्स काउंट करें यहां से यहां तक कितनी बन रही है? 34 plus 5 39, 39 plus 3 42 powers. तो 2 की कितनी पावर्स बनेंगी दोस्तों? 42। अब हमें एक दूसरा कौन सा केस चेक करना है, 5 की पावर्स को भी चेक करना है। 5 से डिवाइड करेंगे तो क्वेश्चन कितना आएगा? 9। फिर 9 को 5 से डिवाइड करेंगे तो क्वेश्चन कितना आएगा? 1। तो यहीं पे खत्म हो जाएगा। तो इसकी पावर्स कितनी बनी दोस्तों? 10। तो दोनों में से मिनिमम क्या है दोस्तों? 10। तो number of zeros कितनी होंगी? 10। बहुत आसान कॉन्सेप्ट है दोस्तों, हमें सिर्फ factorial के केस में 5 और 2 की पावर्स को देखना है और मिनिमम। अब यहां पे एक और भी अच्छा ट्रिक हम हमेशा याद रखेंगे, क्वेश्चन हमारा और भी छोटा हो जाएगा कि हम देख रहे हैं कि 2 की पावर्स जो हैं वो हमेशा 5 से ज्यादा आ रही हैं। factorial वैल्यू के अंदर 2 की पावर्स 5 की पावर से हमेशा ज्यादा ही होंगी, इसलिए अगर हम zeroes को पता कर रहे हैं factorial के अंदर तो 2 की पावर्स को चेक करने की जरूरत नहीं है। आप सिर्फ और सिर्फ 5 की पावर्स को चेक करेंगे, उसी से आपका आंसर आ जाएगा। याद रखें factorial वैल्यू के अंदर बात कर रहा हूं मैं, factorial वैल्यू के अंदर अगर आपको number of zeros पता करनी है तो 2 की पावर्स को चेक करने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ और सिर्फ 5 की पावर्स को चेक करके आंसर निकाल सकते हैं। रीजन इज कि 2 की पावर्स हमेशा 5 की पावर से ज्यादा ही होंगी। आइए और क्वेश्चन हम ट्राई करते हैं। Find the number of zeros at the end of 2 की पावर ट्रिपल टू एंड 5 की पावर ट्रिपल फाइव। अब number of zeroes इसको सॉल्व करने पे ये बहुत आसान है, ऑरल देख के ही हमें पता चल रहा है। अब हमें पता है कि 2 की पावर कितनी है जी, ट्रिपल टू, और 5 की पावर कितनी है, ट्रिपल फाइव। दोनों में से मिनिमम पावर कितनी है दोस्तों, ट्रिपल टू। तो हमारा आंसर क्या होगा जी, कितनी zeroes आएंगी, ट्रिपल टू। याद रखो 2 और 5 की पावर्स हम चेक कर रहे हैं और दोनों में से जिसकी मिनिमम पावर वो हमारा आंसर होगा। तो आंसर क्या आएगा इस केस में, ट्रिपल टू zeroes. आइए अगला, find the number of zeros at the end of this.
ठीक है जी। अब यहाँ पे भी हम देखें बेस या तो टू है या फाइव है, तो इनकी टोटल पावर्स हम काउंट कर लेते हैं। टू की अगर पावर्स काउंट करें, टू की पावर कितनी बनेगी, one plus three four, four plus five nine, nine plus seven sixteen, sixteen plus nine twenty five. तो टू की टोटल पावर्स कितनी बन रही हैं दोस्तों, ट्वेंटी फाइव। और अगर फाइव की पावर्स को काउंट करें, two plus four six, six plus six twelve, twelve plus eight twenty, twenty plus one thirty. तो फाइव की हमारे पास पावर्स बन रही हैं दोस्तों थर्टी, तो दोनों में से मिनिमम कितना है जी, ट्वेंटी फाइव। तो कितनी जीरोस बनेंगी दोस्तों इसके एंड में, ट्वेंटी फाइव जीरोस बनेंगी। आइए जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Find the number of zeros at the end of the expression. ये बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन पूछा गया है कि इस सबको प्लस करने पे एंड में कितनी जीरोस आएंगी। ठीक है जी, ten plus hundred plus one thousand plus ten thousand ऐसे सीरीज चल रही है और एंड में ये वैल्यू है जिसके एंड में दस जीरोस लगी हुई हैं। ठीक है जी, अब दोस्तों हो सकता है देखने में ये क्वेश्चन बहुत ही मुश्किल लगे, बट ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है। ये इस पे बेसिक एडिशन प्रिंसिपल लग रहा है जो हमें फर्स्ट सेकंड क्लास में एडिशन सिखाई जाती है। अगर वो इंप्लीमेंट करके देखेंगे हमें आंसर दो से तीन सेकंड में मिल जाएगा। हमें इनको ऐड करना है जी, टेन आएगा, उसके ऊपर हंड्रेड आएगा, उसके ऊपर थाउजेंड आएगा, उसके ऊपर टेन थाउजेंड आएगा, ऐसे वैल्यूज चलती जाएंगी, ऊपर ये आ जाएगा जी दस जीरोस वाला नंबर। ठीक है जी, इन सबको हमें प्लस करना है जी, तो जब प्लस करेंगे एंड में जीरो आ जाएगी जी, एक जीरो। दूसरे केस में प्लस करेंगे यहाँ पे वन आ जाएगा, उसके बाद सारे आगे वन ही आते जाएंगे जी, तो जो टोटल बनेगा उसके एंड में तो सिर्फ एक ही जीरो देखने को मिल रही है हमें। तो आंसर क्या होगा जी, कितनी जीरो है दोस्तों इसके अंदर, वन। इसको ऐड करने पे जो वैल्यू बनेगी उसके एंड में सिर्फ एक ही जीरो होगी। तो देखने में बहुत मुश्किल क्वेश्चन लग रहा था, बट एक्चुअल में बहुत आसान क्वेश्चन था जी। आइए नेक्स्ट देखते हैं। Find the number of zeros at the end of ten into hundred into one thousand into, अब ये सारा कुछ मल्टीप्लीकेशन में, इसके एंड में भी दस जीरोस हैं जी, इनको मल्टीप्लाई करने पे कितनी जीरोस बनेंगी। अब देखिए बड़े, ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है। अब टेन, टेन मतलब टेन की पावर वन, हंड्रेड मतलब टेन की पावर टू, थाउजेंड मतलब टेन की पावर थ्री, ये इसी तरीके से चलेगा जी, टेन की पावर फोर अप टू टेन की पावर टेन, क्योंकि इसके एंड में दस जीरोस हैं जी। अब सबका बेस सेम है तो पावर्स क्या हो जाएंगी दोस्तों, प्लस हो जाएंगी। तो one plus two plus three plus four five six seven eight nine ten, तो ये हमारे पास टोटल होके कितना बनेगा दोस्तों, फिफ्टी फाइव, टेन की पावर फिफ्टी फाइव, यानी कि सॉल्व करने पे कितनी जीरोस मिलेंगी दोस्तों इसके अंदर, फिफ्टी फाइव जीरोस हमें मिलेंगी जी। अब होपफुली आपको जीरोस का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। तो हमने divisibility ऑफ factorial नंबर से शुरू किया और उसी कॉन्सेप्ट को हमने number of trailing zeroes निकालने के लिए लगाया जी।
हाँ जी दोस्तों, तो ये था आज का अपना लेक्चर जिसमें हमने सीखा कि factorial value क्या होती है, divisibility of a factorial value क्या होती है और number of trailing zeroes कैसे निकाले जाते हैं। होपफुली ये वीडियो देख के आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अगर किसी भी स्टूडेंट को कोई चीज नहीं समझ में आई तो वो हमें कमेंट सेक्शन के थ्रू फीडबैक जरूर दे, मैं नेक्स्ट वीडियोस में उसको क्लियर करने की कोशिश जरूर करूंगा। और अगर आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट समझ में आया और हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि जो और वीडियोस मैं बनाऊंगा वो उसमें आप, आपकी वो वीडियोस मिस ना हो। तो मिलूंगा दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।